Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Payal and this video में हम पढ़ने जा रहे हैं origin tax के बारे में So it says origin based taxes levied where goods and services are produced not where they are consumed ये एक ऐसे तरे का taxation है जो उस जगेह पे लगता है जहां पे goods का production होता है instead of उसका consumption Just opposite of destination tax अभी previous वीडियो में हम लोगों ने destination tax के बारे में पढ़ा है जो बोलता है कि जहां destination होगी उस कुछ की वहाँ पे उस पे taxation लगेगा लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है यहाँ पे जहाँ पे goods produce किये जाते हैं वहाँ पे उसका taxation process स्टार्ट होता है और वहीं पे taxation लगता है Same way में यहाँ पे उन्होंने एक example दिया है Same Gujarat and Rajasthan का example है If A in Gujarat produces the goods and sells the goods to B in Rajasthan then in such case the tax should be levied and collected in the state of Gujarat and not in the state of Rajasthan यह बोलते हैं कि अगर माल लीजे कभी भी goods का production होता है गुजरात में और वो भेजे जाते हैं राजस्तान में भी इंसान को Then in that scenario यहाँ पे taxation जो लगाया जाएगा वो गुजरात में लगाया जाएगा ना कि राजस्तान में आई यह previous वीडियो की तरह इसमें भी हम एक example देख लेते हैं यहाँ गुजरात से goods शुरू हुए, produce हुए यहाँ पे क्या हो रहा है? इसका production हो रहा है और यह उन्होंने बेचे कहाँ पे? राजस्तान में तो राजस्तान इसका क्या हो जाएगा? destination हो जाएगा यह destination taxes जहाँ पे होते हैं उसके लिए जरूरी है लेकिन गुजरात इसका क्या है? गुजरात इसका origin है ठीक है? गुजरात में इसका क्या हो रहा है? आपका origin tax, so basically just अगर आपने destination tax समझ लिया तो यह उसका बिल्कुल opposite concept है destination tax में destination या फिर consumption वाली प्लेस पे taxation लगाया जा रहा था whereas यहाँ पे tax लगाया जा रहा है आपकी place of origin में मतलब जहां से goods का production start होगा, मतलब जहां पे goods produce हुए है वहीं पे taxation लग जाएगा, आगे की story जाएगी ही नहीं ऐसे में क्या होता है, कि आचली बहुत सारे अलग-अलग taxes होते हैं हमारी country में उसको हमने bifurcate किया हुआ है कुछ destination tax में और कुछ origin tax में but हम इसे यहाँ पे क्यों पढ़ रहे हैं? यहाँ पे पढ़ने का एक simple सा reason है कि जैसे हमने direct indirect tax पढ़ा था जो कि मतलब आपकी book में नहीं given है but still GST में कही न कहीं उसका reference दिया हुआ है तो हमने वालक से पढ़ा तो ऐसे ही यहाँ पे GST में destination tax और origin tax का काफी बार reference दिया गया है तो अगर आपको यह दोनों concepts पता होंगी तो आपको जादा अच्छे से समझ में आएगा कि exactly करना क्या है अब finally हम GST वाला topic start करने जा रहे हैं which is a very important topic क्योंकि बहुत जादा trend में भी है अभी-अभी implement हुआ है काफी सारी चीजे उसमें जानने लाएक हैं तो वो सारी चीजे हम जानेंगे हमारी next video से so stay tuned for that video और अगर आपको कुछ भी note मतलब किसी भी topic से related कोई भी doubt है that's our official website जिसका link is provided in the description box इसके अलावा हम आपको एक और initiative के बारे में बताना चाहेंगे जो Magnet Brains ने start किया है that is Magnet Brains Plus that's basically an initiative जिसमें बहुत सारे additional चीजे प्रवाइड की जा रहे हैं students को so that उनको ऐसा ना लगी कि हम क्योंकि coaching classes नहीं जा रहे हैं just because हम YouTube से पढ़ रहे हैं तो हमारा मतलब हमारे हम किसी किसी चीज में लाक कर रहे हैं वो चीज फील नहीं आने चाहिए इसलिए उस चीज को replace करने के लिए हमने आपके लिए additional मदद या फर help या कुछ भी बोल सकते तयार की हैं इसमें तीन लेवल्स हैं diamond, silver and gold तो आप अपने requirements के according चूज कर सकते हैं अपना लेवल और उसी के according you can see the things जो भी उसमें हैं जो features उसमें included हैं पोरा detailed description आपको description box में मिल जाएगा वहां से आप अराम से पढ़ सकते हैं कोई doubt हो तो वहां पे जो number mentioned है वहां पे call या message करके पूछ सकते हैं